गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Manju Singh आज आपको नवीन पल्लव के पाठ सत्रह, जिसका नाम है अपराध, यह एक कहानी है। पिछली कक्षा में मैंने इस पाठ के शब्दार्थ, श्रुतलेख और लिखित प्रश्नोत्तर की पुनरावृत्ति करवाई थी। आज मैं इस पाठ के पेज नंबर 102 का क्वेश्चन नंबर क, ख, ग और मौखिक प्रश्न उत्तर की पुनरावृत्ति करवाऊंगी। क, वर्तनी शुद्ध कीजिए। बच्चों, यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, इनमें मात्राओं की गलती है, आपको इन्हें सही करके लिखना है। वन, ईर्ष्या। ईर्ष्या में छोटी ई बना है, जब आप इसको सही लिखेंगे तो बड़ी ई लिखेंगे, तब यह बन जाएगा ईर्ष्या। टू, अपाहिज। अपाहिज में हा पर बड़ी ई की मात्रा है, जब सही लिखेंगे तो हा पर छोटी ई की मात्रा लगेगी, तो हो जाएगा अपाहिज। थ्री, गुलाटियां। गुलाटियां में टा पर बड़ी ई की मात्रा लगी है, सही लिखने पर हम टा पर छोटी ई की मात्रा लगाएंगे, गुलाटियां। फोर, प्रतिद्वंद्विता। बच्चों, इसमें द के ऊपर बिंदी लगी है जो गलत है। जब हम सही लिखेंगे तो हम लिखेंगे प्रतिद्वंद्विता, व के ऊपर बिंदी लगाएंगे। फाइव, शामिल। शामिल गलत है बच्चों, इसमें स बना है, जब सही लिखेंगे। खा, विपरीतार्थक शब्द लिखिए। बच्चों, अब हम विलोम शब्द की पुनरावृत्ति करते हैं। वन, उपेक्षा। उपेक्षा का विलोम शब्द होगा अपेक्षा। टू, दंड। दंड का विलोम शब्द होगा पुरस्कार या क्षमा। थ्री, रोना। रोना का विलोम शब्द होगा हंसना। फोर, हारना। हारना का विलोम शब्द होगा जीतना। फाइव, बड़ा। बड़ा का विलोम शब्द होगा छोटा। बच्चों, मैं आपको एक बार फिर बता देती हूँ विलोम शब्द कैसे कहते हैं। किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताने वाले शब्दों। अब हम क्वेश्चन नंबर ग की पुनरावृत्ति करेंगे। उदाहरण के अनुसार अनु उपसर्ग लगाकर शब्द लिखिए। बच्चों, उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो शब्द के प्रारंभ में लगकर उसके अर्थ में बदलाव ला देते हैं। वन, चर। चर में अनु लगाएँगे तो हो जाएगा अनुचर। टू, सार। सार में अनु उपसर्ग लगाया तो बन जाएगा अनुसार। थ्री, भाव। भाव में अनु उपसर्ग लगाया बन जाएगा अनुभव। फोर, रूप। रूप में अनु उपसर्ग लगाया तो बन जाएगा अनुरूप। फाइव, मान। मान में अनु बच्चों, अब हम मौखिक प्रश्न उत्तर की पुनरावृत्ति करेंगे। प्रश्न नंबर वन, अपराधी को सजा कौन देता है? उत्तर, अपराधी को सजा न्यायाधीश देता है। प्रश्न नंबर टू, ब्रेल लिपि का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? उत्तर, ब्रेल लिपि का प्रयोग नेत्रहीनों के लिए किया जाता है। प्रश्न नंबर थ्री, ताइक्वांडो कहाँ का खेल है? उत्तर, ताइक्वांडो कोरिया की मार्शल आर्ट है। प्रश्न नंबर फोर, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? उत्तर, भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है। बच्चों, ये प्रश्न उत्तर आपको अपनी कॉपी में लिखने।